Hello my dear friends, आप सभी का हमारे चैनल current study पर स्वागत है। दोस्तों हम बात करेंगे Applied Math 3 के inverse laplace के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज को समझ लेते हैं। दोस्तों इससे पहले भी मैंने आपको inverse laplace से वीडियो अपलोड किया है। आप सभी के बहुत कमेंट आ रहे हैं कि वीडियो पिछली कहाँ है, तो दोस्तों मैंने आपसे कहा आप जाइए चैनल के playlist पर जाइए, वहाँ से आप डायरेक्टली देख सकते हैं, या आपको डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा वहाँ पर टेलीग्राम का लिंक, टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए। अगर वहाँ लिंक काम नहीं करता तो सिंपली आप टेलीग्राम पर जाइए और वहाँ पर सर्च करिए current study. वहाँ पर आप जैसे ही current study सर्च करें, लेकिन ध्यान रहे current study के बीच दोनों के बीच स्पेस ना रहे, एक साथ सर्च करके इसको ज्वाइन रखें, चूँकि आगे के मॉडल पेपर या फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं प्रोवाइड करने वाला हूँ जो कि आपको वहाँ पर ही पीडीएफ फॉर्म में मिलेंगे, तो इसके लिए अभी आप ज्वाइन वहाँ पर जरूर करें। देखिए दोस्त, इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज के अंतर्गत हम यहाँ पर सभी प्रॉपर्टीज को सीखेंगे और मैं आपको बताना चाहूँगा ये जितनी भी आपकी प्रॉपर्टीज होंगी, ये जो आपने अभी लाप्लास में पढ़ा उसी सभी की इन्वर्स है, इसीलिए इसे कहते हैं inverse laplace. देखिए जैसे कि इसमें फर्स्ट शिफ्टिंग प्रॉपर्टी जो कि इंपॉर्टेंट है, जैसे कि फर्स्ट शिफ्टिंग प्रॉपर्टी में क्या होता है कि एस माइनस ए की जगह पर एफ टी को रखा जाता है। होता क्या था दोस्त, जब आप वहाँ पर लाप्लास पढ़ते थे तो एस की जगह पर एस माइनस ए पुट करते थे, एस की जगह पर एस माइनस ए पुट करते थे, तो बस इसका जस्ट उल्टा ही एस माइनस ए की जगह पर एस के फॉर्म में आपको कन्वर्ट करना है। आप देखेंगे यहाँ पर एस माइनस ए है और इधर आपका एफ टी हो गया। अभी क्वेश्चन के हिसाब से आपको यहाँ पर मैं बताऊंगा कि फर्स्ट शिफ्टिंग प्रॉपर्टी यहाँ पर कैसे लगती है। इसी प्रकार आपको यहाँ पर सेकंड शिफ्टिंग की, की दो कंडीशन है। यहाँ पर अगर आपका सेकंड शिफ्टिंग की बात करें तो ये तो आपका इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन ये सेकंड वाला आपका यहाँ पर आप देखेंगे ये फर्स्ट हुआ, इस फर्स्ट के अंतर्गत आपसे क्या कहा गया, यहाँ पर कैसे F T minus U T minus A लिखा गया, ई की power A S into F S लिखा है। तो एक बार टी को ए से माइनस करना है और फिर U into T minus A करना है। चलिए क्वेश्चन को अभी देखते हैं। फार्मूला थोड़ा देखने में आपको डिफिकल्ट लग रहा है। यहाँ पर अगर पैमाने की बात करें तो जैसे कि ये फार्मूला है, इसमें लाप्लास का इन्वर्स देखिए एफ इंटू ए एस है, तो इसका फार्मूला होता है one by A F T by A. एक फार्मूला तो ये होता है। अगर आपका अवकल गुणांक के रूप में हो, अर्थात आपका जो इनवर्स का रूल रहेगा वो एफ डैश एस हो, तो उस कंडीशन में आप फार्मूला लगाते हैं यहाँ पर माइनस वन के होल पावर जो आपका लगता है माइनस की पावर में plus one T into F T लगता है। अगर वहीं पर आपका डबल डिफ्रेंसिएशन है इसका, अर्थात एफ डबल डैश एस है, मतलब इसका बार दो बार डिफ्रेंसिएशन है, तब आप माइनस वन का whole square T square F T लिखेंगे। ओके, अगर इसी का तीन बार डिफ्रेंसिएशन है तो माइनस वन के होल पावर थ्री आप लिखेंगे और यहाँ पर क्या लिखेंगे टी क्यूब और यहाँ पर लिखेंगे आप एफ टी। ओके, अब यहाँ पर मान लेते हैं हम एन बार, एन बार का मतलब आपका जो नंबर है वन टू थ्री फोर फाइव इस प्रकार से कुछ भी हो, अगर एन नंबर है वहाँ पर तो उसका आपका क्या होगा, अवकल गुणांक जब रूपांतरण होगा तो माइनस माइनस वन के होल पावर एन, टी की पावर एन और आपका एफ टी, ये आपका फार्मूला यहाँ पर लगेगा। क्वेश्चन में आइए पुटअप करेंगे। अब देखिए ये अवकल गुणांक के रूल में था, जब आपका फार्मूला समाकलन गुण के प्रॉपर्टी को फॉलो करे, अर्थात जब आपका क्वेश्चन इस प्रकार हो जिसमें आपका लाप्लास हो और साथ में जो लगा हो वो आपका हो इंटीग्रेशन अर्थात समाकलन, तो जीरो टू आपको दिया lower limit zero upper limit T दिया है, तो यहाँ पर जीरो से T F x D x जब दिया होगा तो लाप्लास का इनवर्स लाप्लास जो चेंज आप करेंगे तो लिखेंगे एफ टी अपान टी, मतलब जो पावर आपकी जो होगी अपर लिमिट उसको अपान में टी करेंगे, और जो एक्स की ये वैल्यू है भाई लिमिट जो होती है उसी रूप में कन्वर्ट हो जाता है, तो सिंपल सी बात है कि एफ टी अपान टी आपका हो जाता है। ये फार्मूले अभी यूज होंगे, आप ये ध्यान रखें, इसीलिए हमें इस प्रॉपर्टी को पहले बता रहे हैं। अगर दोस्त एस से गुणन हो, मतलब आपका एफ एस फंक्शन हो और उसका एस से मल्टीप्लाई हो, उससे एस का मल्टीप्लाई हो और उसका आपको लाप्लास ज्ञात करना है तो एफ डैश टी होगा। वहीं पर अगर आपका एफ डैश एफ एस है उसमें एस स्क्वायर से मल्टीप्लाई हो तब उसका एफ डबल डैश टी हो जाएगा। अगर इसी प्रकार आपका एस क्यूब एफ एस है, एस क्यूब क्या है एफ एस है, तो उस कंडीशन में क्या होगा, यहाँ पर आपका एफ डबल आपका थ्री बार मतलब इसका डिफ्रेंसिएशन और टी होगा। तो यहाँ पर आपका एक बार एस से मल्टीप्लाई हो रहा है एफ एस में, तो एक बार डिफ्रेंसिएशन, दो बार आपका, दो बार का मतलब एस स्क्वायर है तो डबल डिफ्रेंसिएशन। इसी प्रकार अगर एन बार है, एन बार का मतलब आपका number one two three four five six इस प्रकार से कुछ भी हो सकता है, तो यहाँ पर एन बार है तो आपका क्या होगा एफ की पावर एन इंटू टी होगा। अगर एस की यहाँ पर देखिए एस से गुणन है और अगर आपका एस से आप डिवाइड करते हैं तब प्रॉपर्टी ये आपकी लगती है। देखिए डिफरेंशिएशन आपका क्या बनता है, जब आप एस को मल्टीप्लाई करेंगे तो डिफरेंशिएशन बनेगा, अब जब आप इससे डिवाइड करेंगे तब आपका इंटीग्रेशन बनेगा। बस इतना आपको ध्यान रहे, यहाँ पर आपको लिमिट जीरो से टी ही रखना है, अर्थात जब आपका क्वेश्चन आपको दे दिया जाएगा L inverse F S upon S, F S की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, मान लीजिए साइन टी है ऊपर नीचे एस है, साइन टी की वैल्यू कितनी हो गई, एफ एस की वैल्यू साइन टी हो गया, नीचे एस हो गया, मतलब एस से जब डिवाइड रहेगा तो आपको यही प्रॉपर्टी यूज करना है, जीरो से T F x D x, तुरंत आपको यही आपको लगाना है जीरो से T F x D x, okay. और एक प्रॉपर्टी यहाँ पर यह भी है दोस्त, ये अभी चीज़ों को क्वेश्चन को समझ में आएगा तभी ये क्लियर हो पाएगा कि संचलन जो प्रॉपर्टी होती है ये क्या होती है। आइए चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। जैसा स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं कि आपके स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन है two S square minus four S plus five upon S cube, ये क्वेश्चन है। ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है। इसमें आपका देखिए जब इस प्रकार से क्वेश्चन हो तो आप अलग अलग सभी को कर दीजिए, मतलब यहाँ पर एक बार two S square upon S cube लिख दीजिए, तो हम यहाँ पर सभी पार्ट को अलग अलग करते हैं। अगर इसको आप लेंगे तो ऊपर एस स्क्वायर है, यहाँ पर एस क्यूब है, तो बचेगा क्या, टू बाई एस बचेगा।
फिर आपका माइनस है, हमने माइनस लगाया। अब यहाँ पर इस वैल्यू को लेते हैं तो four S upon S cube है, तो इसमें से एस और इसको कैंसिल करेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, four by S square. Okay, अब यहाँ पर आपका फाइव बाई क्या बचेगा, फाइव बाई एस क्यूब। कहने का मतलब है दोस्त, जैसे कि आपका लिखा है x square plus y square upon x लिखा है, तो इसको अगर आपको अलग अलग करना है तो क्या करेंगे भाई, सिंपल सी बात है, ये प्लस है तो इसको हम अलग कर सकते हैं, एक्स स्क्वायर अपान एक्स लिख सकते हैं plus y square upon x लिख सकते हैं। सेम वही प्रोसेस यहाँ पर किया जा रहा है कि सभी को पार्ट को अलग अलग कर दिया जा रहा है। इससे क्या होगा, आपका सोल्यूशन यहाँ पर बहुत आसानी से हो जाएगा। जैसे कि आप डिफ्रेंसिएशन करते हैं तो अलग अलग पार्ट में कर देते हैं तो सिंपल आपको दिखने लगता है। तो यहाँ पर आप फार्मूला बहुत अच्छे से लग जाएगा। आप देखिए टू आप बाहर कर दीजिए, आपका टू बाहर होगा तो L inverse one by S हो जाएगा। ओके, और यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, ये minus four by S square है तो माइनस फोर यहाँ पर हो गया, और इसका आप लेंगे वन बाई एस स्क्वायर का तो L inverse one by S square हो गया। ध्यान रहे हम एल इनवर्स मतलब इनवर्स लाप्लास यहाँ पर यूज करना है, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, इस सिंबल का मतलब क्या है, इनवर्स लाप्लास। अगर एल लिखा है तो वो लाप्लास है। ओके, अब यहाँ पर आपका दोस्त ये फाइव बाई एस क्यूब है तो इसको फाइव हो गया, ये आपका वन बाई एस क्यूब है। Okay, one by S cube. अब दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि one by S inverse Laplace क्या होता है। तो one by S inverse Laplace होती है वन। अच्छा, आप कैसे याद रखेंगे, चूंकि आपको लाप्लास की हमने वैल्यू बताए थे कि लाप्लास वन की वैल्यू कितनी होती है, वन बाई एस होती है। याद है दोस्त, एल इनवर्स जो लाप्लास वन की वैल्यू होती है वन बाई एस होती है, तो इनवर्स लाप्लास की वैल्यू क्या होगी, सिंपल सी बात है दोस्त, हम यहाँ पर जब जानते हैं कि इनवर्स लाप्लास की वैल्यू जो है आपकी वन बाई एस होती है, तो इनवर्स लाप्लास का मतलब इधर आपका एल को उधर भेज दीजिए, ऐसे आप याद रख सकते, एल को उधर भेजिए तो ये इनवर्स हो जाएगा, वन बाई एस हो जाएगा। तो वन बाई एस जो आपका लाप्लास इनवर्स का वन बाई एस है वो किसकी कितनी वैल्यू होगी, वन। तो कहने का मतलब दोनों एक दूसरे के विपरीत है, ठीक है। जब वन की वैल्यू वन बाई एस है तो वन बाई एस की वैल्यू वन होगी, बस बात को इतना ही समझना है। तो इनवर्स लाप्लास, तो इसीलिए मैं कह रहा था कि आपको पहले लाप्लास की प्रॉपर्टीज या लाप्लास के फार्मूले आपको याद होंगे तभी वही के जस्ट विपरीत है, जैसे डिफ्रेंसिएशन इंटीग्रेशन के विपरीत जाता है उसी प्रकार। तो यहाँ पर दोस्त आपका क्या है, L inverse one by S जो है इसका हो जाता है वन। फिर आपका है माइनस फोर, तो हमने माइनस फोर लिखा। अब वन बाई एस स्क्वायर का क्या होगा, इसका भी हमने आपको बताया था भाई, वन बाई एस स्क्वायर का हमने लाप्लास आपको बताया था, वन बाई एस स्क्वायर का नहीं, हमने बताया था आपको टी का लाप्लास कितना बताया था, वन बाई एस स्क्वायर। आपको ध्यान होना चाहिए, हमने लाप्लास टी की वैल्यू की हमने बताया था वन बाई एस स्क्वायर। तो अगर हम इसका लाप्लास इनवर्स लेंगे तो टी आपका इधर ही रहेगा, एल को उधर भेज दीजिए तो Laplace inverse one by S square हो गया। तो Laplace one by S square की जगह पर क्या लिख सकते हैं हम, टी। तो बिल्कुल सिंपल सी बात है, आपको पता होना चाहिए कि लाप्लास वन की वैल्यू जैसे उसमें पता था वन बाई एस है, इसमें लाप्लास टी की वैल्यू कितनी है, वन बाई एस स्क्वायर है। तो इसका जस्ट विपरीत ही तो आपको लिखेंगे, मतलब वन इक्वल टू जो आपका होगा वन इजकल टू मतलब वन के बराबर लाप्लास इनवर्स जो होगा वन बाई आपका कितना होगा, वन बाई एस की जगह पर हम वन लिख सकते हैं, या फिर आप कहें कि यहाँ पर t बराबर t बराबर Laplace inverse one by S square की जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, इसकी जगह पर कैपिटल स्मॉल टी लिख सकते हैं। तो बस दो एक दूसरे के उल्टे हैं, तो आप one by S square inverse Laplace की जगह पर आप लिख सकते हैं स्मॉल टी। ओके, अब यहाँ पर फिर से एक है वन बाई एस क्यूब। तो हमने बताया था दोस्त अगर वन है तो उसका तो वन बाई एस होगा, मतलब लाप्लास वन है, अगर लाप्लास आपका टी है तो उसका वन बाई एस स्क्वायर होगा। लेकिन अगर आपका लाप्लास, अगर लाप्लास टी की पावर एन है, लाप्लास टी की पावर एन है तो क्या हो जाता था, लाप्लास टी की पावर एन है तो आपका हो जाता था टी की पावर कितना एन, टी की पावर एन अपान एस की पावर एन प्लस वन, यही फार्मूला होता था, यही चीज। तो वही चीज यहाँ पर लगाया गया है, आप देखेंगे ध्यान से यहाँ पर आपको ये जो फार्मूला दिख रहा है बस एक दूसरे को विपरीत किया गया है। तो यहाँ पर वन बाई एस क्यूब है, क्या है, वन बाई एस क्यूब। तो सिंपली यहाँ दोस्तों हमने यही आपको फार्मूला एक बताया था, लाप्लास अगर t की पावर n है तो उसका फार्मूला क्या है आपका, आ, उसका फार्मूला है फैक्टोरियल n अपान s की पावर n plus one, यही फार्मूला हमने बताया। हमें चाहिए वन बाई एस क्यूब, तो वन बाई एस क्यूब का मतलब है वन बाई एस की पावर टू प्लस वन अगर आप लिखेंगे तो इस फॉर्म में बनेगा। मेरा कहने का मतलब एस क्यूब है तो आपका टू प्लस वन, फार्मूला आप याद रखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं। टू प्लस वन मतलब एन की जो वैल्यू आपको मिलेगी यहाँ से टू मिलेगी, तो यहाँ पर t की पावर हमें इनवर्स लाप्लास चाहिए, तो मतलब इनवर्स का मतलब हम t की पावर n लिखेंगे और इनवर्स का मतलब लाप्लास इधर भेज देंगे, ठीक है, इनवर्स लाप्लास ज्ञात कर रहे हैं। और जो ये फैक्टोरियल n है इसको आपको अपान में भेजना है, फैक्टोरियल n आपका अपान में आ जाएगा, इधर बचेगा चूंकि हमें वन बाई एस क्यूब ज्ञात करना है, तो वन अपान एस की पावर एन प्लस वन जो ये बचेगा इसी को देखना है, और हमें चाहिए वन बाई एस क्यूब, तो एन की जगह पर आप कितनी रखेंगे, एन की जगह पर आप टू रखेंगे तभी आपका एस क्यूब आएगा। भाई आपका वन ऑलरेडी है तो यहाँ पर एक आप मतलब एक दो टू और रख दीजिए, तब आपका टू प्लस वन आपका एस क्यूब हो जाएगा। मतलब एन इनवर्स वन बाई आपका टू प्लस वन अगर आप करते हैं, टू प्लस वन अगर आप करते हैं तो आपका एस क्यूब हो जाएगा। तो मतलब कहने का मतलब है यहाँ पर एन की वैल्यू आपको कितनी मिली, एन की वैल्यू आपको दो मिली, चूंकि तभी ये आपके तीन हो जा रहे हैं, तो टू जो मिली है ये आपका है टी की power n upon factorial n. तो टी की पावर एन का मतलब यहाँ पर टी की पावर एन का मतलब T square upon factorial two, ये चीज आपको प्राप्त हुआ। इसीलिए यहां पर आप देखेंगे T square upon factorial two इसकी जगह पर रखा गया। वही फार्मूला आप यूज करिए। कुल मिला के लाप्लास इनवर्स की अगर हम बात करें, लाप्लास इनवर्स आपका उसी से निकल कर आएगा दोस्त, आप इसको लगाइए T square by factorial two आएगा। ओके, और फैक्टोरियल टू की वैल्यू होती है टू, चूंकि फैक्टोरियल टू को हम क्या लिखते हैं, फैक्टोरियल टू को हम लिखते हैं, फैक्टोरियल टू को हम लिखते हैं टू इंटू वन बराबर कितना होगा, टू आपका हो जाएगा। तो इस प्रकार यहाँ पर इसकी टू आ गया, तो ये टू हो जाएगा, ये आपका माइनस फोर टी, ये आपका Five t square by two. Question easy है, फार्मूले आपको पिछले याद होंगे लाप्लास के, तभी आप आसानी से लगा पाएंगे, तो फार्मूले पीछे के जरूर देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है दोस्त, अगर आपको दिया है s upon s plus two का होल स्क्वायर, इसका मान ज्ञात कीजिए। तो s upon s plus two का होल स्क्वायर कैसे निकालेंगे, तो हम इसको कैसे थोड़ा सेटिस्फाई करें, सोचिए। अगर s plus two है और ऊपर s है आपका, तो इसको कैसे करें कि कुछ कैंसिल हो, तो भाई नीचे s plus two है तो ऊपर भी आपको s plus two बनाना होगा। तो s plus, आपको s plus two नीचे है तो हम दो जोड़ देते हैं और दो घटा देते हैं, जिससे दोनों को कैंसिल करने पर s ही आएगा, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। हमने जितने ऐड किया उतना हमने माइनस भी किया है, तो यहाँ पर प्लस टू किया और माइनस टू किया और नीचे आपका s plus two का होल स्क्वायर है। अब यहाँ पर एक बार इसके साथ ले लेते हैं s plus two के साथ इस वैल्यू को, एक बार माइनस टू के साथ इसको ले लेते हैं। तो इसीलिए आप ध्यान से देखेंगे यहाँ पर हमने दो जोड़ा और दो घटाया है, उसके बाद हमने क्या किया, इस वैल्यू को इसको ले लिया s plus two upon s plus two का होल स्क्वायर। तो s plus two s plus two का होल स्क्वायर को कैंसिल करेगा तो one upon s plus two बचेगा। यहाँ पर आपका minus one upon s plus two का होल स्क्वायर है तो minus one upon s plus two का होल स्क्वायर हो गया। ओके, अब यहाँ पर आप देखेंगे one upon s plus two का इनवर्स लाप्लास आपको ज्ञात करना है। अब आपको हमने क्या बता रखा है, हमने आपको बता रखा है, एक मिनट अभी इसको लिख लेते हैं। ये चीज़ हमने यहाँ लिख दिया, माइनस टू अपान यहाँ पर इतना लिख दिया, ये चीज़ क्लियर है, मतलब लाप्लास को एक बार इसके साथ हमने ले लिया, ठीक है, एक बार फिर इसके साथ हमने लाप्लास को माइनस टू लाप्लास इनवर्स इतना हमने लिख लिया, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अब यहां पर आपको ध्यान देना इसको, इसको कैसे लिखा गया, आप बताइए। हमने आपको लाप्लास का फार्मूला जब बताया था तो उसमें बताया था one upon s plus two का मतलब वन बाई एस का क्या होता है, लाप्लास वन की वैल्यू तो वन बाई एस होती है, तो, तो यहां पर आपको लेकिन एस की वैल्यू नहीं चाहिए, यहां पर एस प्लस टू है, तो इसका मतलब लाप्लास, लाप्लास ई की पावर ए टी का फार्मूला हमने बताया था one upon s minus a, one upon s minus a. तो यहां पर क्या है, यहां पर आपका one upon s minus a की जगह पर यहां पर है one upon s plus two, अर्थात s one upon s minus a और यहां पर प्लस ए, तो इसको प्लस करने के लिए क्या होना चाहिए, ये आपका माइनस होना चाहिए, इसीलिए यहां पर देखेंगे ई की पावर माइनस टू टी लिखा गया है। तो फार्मूला आपको हमने क्या बताया था दोस्त, अगर आपका, अगर आपका लिखा हो ई की पावर ए टी और इसका लाप्लास चाहिए, तब आप लिखते थे, क्या लिखते थे, आप लिखते थे यहाँ पर ई की पावर ए टी का लाप्लास लिखते थे one upon s minus a. लेकिन यहाँ पर इसका जस्ट है कि one upon s minus a आपको दिया है, इसको आप इसके जस्ट विपरीत जाइए, अर्थात ई की पावर ए टी फॉर्म में कन्वर्ट कीजिए, तो ई की पावर ए टी तो यहाँ पर प्लस टू है, इसलिए ई की पावर माइनस टू टी, अगर माइनस होता तो यहाँ पर प्लस होता, ये आपको पता है। तो यहाँ पर आपका क्या है कि ई की पावर माइनस टू टी हो गया और ये आपकी जो वैल्यू है ये लाप्लास वन बाई एस हो गया। चूंकि आपको पता है भाई इसमें अच्छा आप फर्स्ट शिफ्टिंग प्रॉपर्टी लगाइए, अगर इसमें फर्स्ट शिफ्टिंग प्रॉपर्टी आप लगाएंगे लाप्लास के रूल से तो ये आपका लिखा हुआ है, ये आपका लिखा हुआ है, तो एस की जगह पर क्या होता है, एस की जगह पर एस माइनस ए पुट कर दिया जाता है। तो एस की जगह पर एस माइनस ए मतलब ये वन बाई एस है, इसकी जगह पर एस माइनस ए पुट करेंगे तो आपका वन बाई एस है और यहाँ पर आपका क्या है, प्लस टू है। तो अगर यहाँ पर आपका already S minus A minus हो गया और आप माइनस टू पुट कीजिए तो one upon S plus two हो जाएगा कि नहीं, वही चीज़ आपको मिल जाएगा। तो ये इसका इनवर्स आप जाएंगे लाप्लास इनवर्स का लाप्लास का जाएंगे विपरीत, तो जब लिखेंगे तो ई की power minus two T L inverse one by S, मतलब इससे माइनस टू को हटाएंगे तो ई की पावर माइनस टू टी में लिखेंगे और इससे अब एस को टू को आप हटा देंगे, उसको सिंपली लिखेंगे वन बाई एस। अब यहाँ पर है minus two one by S plus two का होल स्क्वायर, बहुत ही सिंपल, यहाँ पर s plus two का होल स्क्वायर हो गया। तो आप हमें बताइए माइनस टू तो आपका बाहर है, ये L inverse one by S plus two का होल स्क्वायर है, तो ई की पावर टू टी का फार्मूला कहाँ से निकल रहा है, ई की पावर टू टी का यहाँ से, चूंकि one upon S plus two है, ठीक है, मतलब ये क्या है one upon S plus A के फॉर्म में है, चूंकि फार्मूला आपको हमने बताया था लाप्लास में ई की पावर अगर ए टी है तो इसका होता है one upon S plus A, तो इसका जब one upon S plus A होता है तो इसका विपरीत जाएंगे तो भाई हमें ई की पावर ए टी ही तो मिलेगा। तो हमें क्या दिया है one upon S plus two का होल स्क्वायर, तो वन होल स्क्वायर को भी ना देखिए, अभी देखिए एस प्लस टू, तो एस प्लस टू मतलब यहाँ पर ए की वैल्यू कितनी मिलेगी, माइनस टू, ए की वैल्यू कितनी मिलेगी, माइनस टू, इसीलिए आप देखेंगे इसकी जगह पर पहले लिखा गया माइनस ये तो था ही, e की power minus two T into Laplace inverse जो है वन बाई एस स्क्वायर, चूंकि जब आप इसमें से टू को हटाएंगे तो ई की पावर में उसे लिखेंगे और यहां पर बचेगा ओनली एस, तो इसी लिखा गया वन बाई एस स्क्वायर। इसके बाद दोस्त आपको पता है Laplace inverse one by S की वैल्यू कितनी होती है, वन होती है, चूंकि हमने बताया लाप्लास वन की वैल्यू होती है वन बाई एस, तो इनवर्स लाप्लास मतलब वन इक्वल टू आपका Laplace inverse one by S आपका हो जाएगा। ओके, आपका one by S Laplace inverse one by S हो जाएगा, अर्थात इसकी जो वैल्यू होगी, इसकी वैल्यू होगी वो आपकी वन होगी।
और इस साइड में जो आप देख रहे हैं ये माइनस टू है, माइनस टू है, ई की पावर ए टी है। अब आपको यहाँ पर पता है वन बाई एस स्क्वायर का लाप्लास जो आप करते हैं, लाप्लास टी की जो वैल्यू होती है, लाप्लास टी की वैल्यू होती है वन बाई एस स्क्वायर, तो वही one by S square inverse Laplace करेंगे तो आपका क्या होगा, टी बचेगा। कहने का मतलब जो आपका लाप्लास टी है उसकी वैल्यू कितनी है, वन बाई एस स्क्वायर। अगर इसका हम लेते हैं इनवर्स तो इधर आप टी रखिए और एल को उधर भेज दीजिए तो एल इनवर्स हो जाएगा वन बाई एस स्क्वायर। तो L inverse one by S square की जगह पर क्या लिख सकते हैं, स्मॉल टी। तो आप देखेंगे यहाँ पर इस पूरे की जगह पर रखा गया है टी, ये आप देखिए यहाँ पर इसको टी पुट किया गया और माइनस टू ई की power minus two T put किया गया है। कुल मिलाकर यहाँ पर सारी चीज़ों को इसी प्रकार मेंशन किया गया और फिर इसके बाद ई के पावर माइनस टू टी आपको कॉमन दिख रहा है, कॉमन लीजिए, बचेगा वन माइनस टू टी, और जो कि आपका इस क्वेश्चन का कंप्लीट आंसर हुआ। आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आए। अगर वीडियो पसंद, वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार हैं डिप्लोमा के छात्र हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।